आज के इस जलसे आम के सद्र मुखतरम चंदिगर से तश्रीफ लाई है हमारी महमान सोनिया जैसवाल साहिबा और इंडिया अलाइंस के तमाम सिम्मधारान और इस महले में जहां तक मेरी आवाज पहुँच रही है ऐसी तमाम मेरी परदनशीन माए बेहने जोटों ने जोटों से कहा है सच बोलो सरकारी एलान हुआ है सच बोलो घर के अंदर जोटों की एक तोली है दर्वाजे पर बोट लगा है सच बोलो दोस्तों आज हमारे अपने शहर में मुखालफीन जमाते बड़े-बड़े स्टेज लगा कर जो कुछ कह रही है ये सब जूट बोल रहे हैं जो लोग ये नारा दे रहे हैं कि हमने माले गाओं में तामिराती काम किये जो लोग ये दावा कर रहे हैं कि हम विकास की सियासत करेंगे विकास की राजनिती करेंगे जो लोग ये कह रहे हैं कि अच्छाई और पुराई की जंग है ये सब जूट बोल रहे हैं अगर इन लोगों ने माले गाओं का विकास किया अगर इन लोगों ने माले गाओं की तामिर तरक्षी की तो आप इन लोगों से सवाल कीजिए सूफी साहब हमारे दर्मयान तश्रीफ लाए हम आपका इस्तिक्पाल करते हैं तो आप इनसे सवाल कीजिए कि अगर इन्हों ने मालगाओं की तामिर और तरफ्की की तो फिर 2011 से 2014 तक 2900 करोर रुपे के घोटाले का जिम्मेदार कौन है अगर लोग यह कह रहे हैं कि हमने मालगाओं का विकास किया तो इनसे सवाल कीजिए कि मालगाओं से कई लाख रुपे के 20 गार्डन कहां गाएब हो गए अगर लोग यह कह रहे हैं कि इन्हों ने तामिर और तरफ्की की तो इनसे सवाल कीजिए कि 11,000 कालोनी में 200 करोर रुपे के घोटाले का जिम्मदार कौन है अगर ये लोग कह रहे हैं कि इन्होंने तामिरों तरफ्की की तो इनसे सवाल कीजिए कि हमारे शहर में नौजवानों को रोज़गार क्यों नहीं मिला हमारे शहर में BBS और BDS कॉलेज क्यों नहीं आई हमारे शहर में मिडिकल कॉलेज क्यों नहीं आई हमारे शहर में जदीद अस्पताल क्यों नहीं आया हमारे नौजवानों के लिए प्लेगराउंड का इसनी इन्तिजाम क्यों नहीं हुआ हमारी माव बहनों के लिए सहर तफ्री के लिए कोई इंतिजाम क्यों नहीं हुआ अगर ये लोग ये कह रहे हैं कि इन लोगों ने तामिर और तरक्की की तो हमारे नौजवानों के लिए रोज़गार और हमारे शहर में बड़ी बड़ी कमपनिया क्यों नहीं आई इन लोगों ने वादा किया ता काली इंसनत का आज आपके घरों पर वटू की भीक मागने आ रहे हैं आप इन से पूछिये कहा गए इनकी काली इंसनत इन लोगों से सवाल कीजिए कि 2014 से 2017 तक कार्पोरेशन को जो सबसे ज़्यादा लुटा गया इसका जिम्मदार कौन है मेरे दोस्तों ये सिर्फ और सिर्फ जूट की सियासत कर रहे हैं ये अस्बियत की सियासत कर रहे हैं ये ब्रादरीवाद की सियासत कर रहे हैं ये बंदूग की सियासत कर रहे हैं, ये ड्राने और धमकाने की सियासत कर रहे हैं, ये दाजागिरी की सियासत कर रहे हैं, आज जब हम इस तरह की बाते कहते हैं, तो मेरे कुछ दोस्त मुझसे कहते हैं कि इमरान, ऐसी बाते मत किया करो, ये बड़े लोग हैं, कुछ लोग य चो झा ने मेरे एक दोस्त से कहा कि भाई नाम कैसे ले आरेडी तीन मरतबा दंकी मिल चुकी है। तो यह ऐसे लोग हैं। एक वीडियो मेरे जुजरों से गुजरा। जिसमें यह कह रहे हैं कि अगर मैंने या मेरे घराने ने या मेरे कारीकर्ताओं ने अगर किसी को धमकी दी हो किसी को डराया हो किसी को सताया हो तो आप मुझको बता दे न मैं सियासत छोड़ने के लिए तयार हूँ तो मैं महुदे से बताना चाहता हूँ कि एक मिसाल तो मैं खुद हूँ दूसरी बात हमारी कॉंग्रेस पार्टी के सदर मौतरम एजास बेक साहब ने गुलशियर नगर के जलसे में कहा था कि एजास बेक पर हमला किस ने कराया अलताब बेक की सुपारी किस ने दी इसराइल इस्सू पर हमला किस ने कराया शफीक एंटी करप्शन पर हमला किस ने कराया अब्दुलमालिक यून उसी सबर फाइरिंग किस ने कराई अब बोलिए इनकों के छोड़ दीजिए सियासत जूट मेरे दोस्तों जूट इतना बोला जा रहा है इतना बोला जा रहा है कि हमारे परधान मंतरी मोदी जी भी पीछे रहे गए इनसे जूट बोले इतना जूट बोला जा रहा है यह शहरियान को बेवकूफ समझते है यह समझते है कि आज भी यह माले गाउ उननीस सो ब्यानवे और दिननवे का माले गाउ है इनको पता नहीं कि आज की जनलेशन आज की नौजवान आज के बुज़र्ग सब कुछ देख रहे हैं और सब कुछ जान रहे है अब ब्रादरी वाद और रस्बियत की सियासत से काम नहीं चलने वाला अब तामिर और तरफ्की की बात हो जो लोग आपके महले में आकर रजबियत का वास्ता दे रहे ब्रादरी का वास्ता दे रहे तो मैं कहिना चाहता हूँ कि हम कौन से ब्रादरी से तालुक रखते है हम कौन सी स्यासी जमाद से तालुक रखते है ये सब बात में है एक नमबर पर ये है कि हम मुसलाई हैं, हम अम्मूमिन हैं हम आप С.A.W. के मانने वाले हैं उनकी आहदीश और उनकी सुनतों पर जानने चाव़ करने वाले हैं अब आप स handler reservation ने क्या फरमाया सुनिये मेरी इствен बात को आप स स्य L correct अम्मaları झाम ने फरमाया और जो अस्भीत पर मर गया वो भी हम में से नहीं अब फैसला आपको करना है कि आपको ओट अस्भीत और बिराद्री की बुन्यात पर देनी है या तामिरों त्रक्की की बुन्यात पर मेरे दोस्तों आले ओले मुस्तक्बिल बहुत खतरनाक है अगर हम बहिकावे में आ गए इन लोगों के और हमने गलत फैसला ले लिया तो हमारे शहर का मुस्तक्बिल हमारे बच्चों का मुस्तक्बिल हमारे नौजवानों का मुस्तक्बिल हमारी माव बहनों का मुस्तक्बिल बहुत सतरनाक उने वाला है पच्छताएंगे और पच्छताने के सिवा कोई चारा नहीं होगा आज आपके सामने एक इमानधा केंडिडेट खड़ा हुआ है ता मेरी जहन रखने वाला नामजद उम्मिद्वार खड़ा हुआ है जिसे हम एजास बेक के नाम से जानते हैं जो काम एजास बेक साहब ने एक कार्पोरेटर रहते हुए किया है आजी माजी ने भी नहीं की यही स्कूल नंबर एक में बुनकर भवन का काम जारी है यह बुनकरों से हमदर्दी का दम बढ़ते है पूछिये इन से किया किया इनोंने बुनकरों के लिए सिर्फ बयान बाजी की है सिर्फ तक्रीरे की है सिर्फ जोटा दिलासा दिया है बुनकरों के लिए अगर कोई काम कर रहे तो बुनकर भवन का काम जारी हो चुका है आप जाकर देखिये एजास बेक साहब कर रहे हैं ये मुस्लिम कायादत कदम बरते हैं ना इनसे पूछिये मौरान आजाद रोट सालों से खस्ताहली का शिकार थी पैदल रास्ता चलना दुश्वार था क्यों नहीं ने मौरान आजाद रोट की तामिर कराई अगर किसी ने मौरान आजाद रोट की तामिर कराई तो तीन करोड के फंड से एजास बेक सा हमने तामिर कर रहा ये मुस्लिम कायादत और तामिर तरक्की कदम बरते हैं इनकी तामिर तरक्की कही नजर नहीं आती है इन्होंने अगर कुछ बनाया भी है तो में करोड़ रुपे का खोटा लगिया है और एडिय और सीबियाई से बचले के लिए जीत दादा पवार और फ़र्णवी इसका दामन थामे होगे है वरना ये कब का जेल की सलाखों में होते एजाज बेक सहाब ने लाइबरियरी बनाई लेडिस जिम खाना बनवाया खानका शुरफ या गेट की तामिर करवाई वहाँ बज़र्गों के लिए बहतरी इंतज़े इंकारी के कौन कर रहा है इतना सब काम कोई नहीं कर रहा है आप उनका वार्ट जाकर देखिए अगर आप हम किसी घराने का अंदाज़ा लगाते हैं तो वहाँ किसी नوجबान से किसी एक फुरद से म Enjoy लगा लिते हैं कि ये घर कैसा है ये खान दान कैसा है इसी तरह आपको अगर अंदाज़ा लगाना है कि कोँसा उम्मिदवार हमारे शहर के लिए फाइदा मन्द है तो आप उसके वाड में जाकर देखिए जिनके घराने ने 30-35 साल हमारे शहर पर राज किया आज भी उनके वाड में चलने के लिए रास्ता नहीं है हमारी माए बहने सुबा से लेकर शाम तक काम करती है ठक जाती है कोई ऐसी जगह नहीं जहाँ पर जाकर उस सहर उताफ़ी कर सके खुली फिर्दा में सास ले सके ताकि बिमारियों से महफूज रह सके लेकिन इस पर कोई बात नहीं कर रहा है अगर इंसे सवार पूचा जा रहा है तो इडराने की कोशिश कर रहे है आज जो महौल बन चुका है हमारे शहर का कोई सामने आकर बात करने के लिए बोलने के लिए तयार नहीं है दोस्तों और सही बात भी है हर कोई हमारे तुमारे जैसी हिम्मत नहीं करेगा हर कोई यह नहीं कहेंगा के रहा में खत्रे भी है लेकिन तहरता कौन है मात कला नी है आजा जाए डरता कौन है तेरे लशकर के मुकाबल मैं अकेला हूं अगर फाइसला मैदा में हो जाएंगा मरता कौन है दोस्तों हमें किसे से डरने और घबराने की बात नहीं है मुमिन अबात कहने से कत्राता नहीं है यह तो हमारे इमान का तकाज़ा है वारना हमने कब्रिस्तान में अनों लोगों की भी खब्रे देखी जो इस खौब से खामूश थे जिन्हों ने जुम के ख्लाफ और नहीं साभी के खिलाफ इस खोख से आवाज बरन नहीं कि अगर सच कहेंगे तो मारे जाएंगे तो क्या हम हमारे आने वाली नसलों को योही रोता बिलगता छोड़ दे क्या हम हमारे आने वाली नसलों का मुस्तबिल योही तारीक में डखेल दे आज इन लोगों ने हमारे शहर का ताली में निजान दरहम बरहम कर रखाए बहात्तरी स्कूलों को प्राइमरी स्कूलों को इन लोगों ने तुरुआ दिया है और कही प्राइवेट कॉम्पलेक्स, कही पर इलिगल शॉपिंग आले कही पर शादी होर इस तरह की तामिरात करवाके वहां से आने वाले पैसों से अपना घर बढ़ रहे ये दामी उतर रखी की बात करेंगे, ये सिर्प जूटे वादे कर रहे हैं अब इनका कोई बस नहीं चर रहा है, तो ये दादा गिरी पर उतर आए है वक्त तो कम है, कहना तो बहुत कुछ था, कहना तो बहुत कुछ चाहता हूँ लेकिन एक बात ही काफी है अगर आपके दिलों में उतर जाए तो दोस्तों महराश्ट में कांगरेस पार्ट और इंडिया अलाइंस की सरकार बनने वाली है अगर हमारे शेहर का नुमाइंदा काम्याब होता है आपकी दोआउ से, आपकी ओड़ों से तो यकीन जाने, यकीन जाने, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ इन्शालला मारे शेहर का मस्तखबिल बहुत तापना हो अगर आप ने अपनी होटों का गलत इस्तिमाल कर लिया किसी और बुनियाद पर और किसी और उम्मिद्वार को भेज दिया तो वहां पर इनकी सुनी भी नहीं जाएंगी ये क्या हमारे शहर की नुमाइंदगी करेंगे फिर पास साल होने के बाद ये यही कहेंगे कि वहां तो हमें मौका ही नहीं मिला तो हम कहां से इस शहर की नुमाइंदगी कर सकते थे वक्व बोट की जो इमलाख है उसकी हिपाज़त के लिए मुस्लिम प्रस्तल्ला की हिपाज़त के लिए हमारी माओ बेहनों के तहफूश के लिए हमारी शरियत के तहफूश के लिए अगर आपको अच्छा फैसला लेना है तो इस वक्त पांगरेस पार्टी आपके सामने है आज जो अपना कलर हरा करके आपके दर्मियान आये हैं और जो मुस्लिम उम्मिदवारी का दम भर रहे हैं इनसे पूछिए कि कुछ साल पहले ये बीस लाग चालिस लाग के तरस्दार थे आज हजारो करोड रुपे कहां से आया इनसे पूछिए कि ये जीतने के बाद कहां किसकी गोद में जाने वाले है आपकी उटे अगर आपने गलत इस्तेमाल किया तो बीजे पी के दामन में जाने वाले है दोस्तों ये मौका सचों की हमायत का मौका है मैं अपनी बात खत्म करना चाहूंगा शुरू में मैंने एक आयत पली थी ल्लह फर्माता है या या लदीना अमनुतकू ल्लाह वकूनु मा सदिकीन के एमान वालो बात दरो और सचों के साथ हो जाओ तो इससे उससे डरने की कोई जरूरत नहीं है और सचों के साथ होने का मौका आ गया है कि मैंने माना मेरी आवास नहीं जाएगी भी इस तारीख को आप अपना कीमती ओड कॉंग्रेस पार्टि और इंडिया अलाइंस के नाम जद उम्मीदवार आली जनाब एजास बेक सहाब को एक नंबर का बटन पंजा निशान को बटन दबा कर दे और भारी अक्सर ये से काम्याब करे कि मैंने माना मेरी आवास नहीं जाएगी दरो दिवार से टकरा के पलज आएगी अब ही मौका है अंधेरों का करो कोई इलाज वरना ये नसल उजारों को तरस जाएगी वाखिरु दावाना निल्हम्दुलिल्लाह रभ्यलाह